नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त DR.Y RAKHI। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये मैं हर वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आपको इसको लेके बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, वो आपको क्वेश्चंस मेरे सिवा किसी और से पूछने की जरूरत ही नहीं मिलेगी। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आपको आपके सवालों का जवाब मिल जाएगा। 19 अगस्त 2024 को सोमवार का दिन है, इस दिन भद्रा है, इस दिन सोमवार वाला दिन है और इस दिन रक्षाबंधन है। अब भद्रा को लेके दिल में बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं। इस बार सोमवार से शुरू होकर सावन इस बार सोमवार पर संपूर्ण हो रहा है। 21 तारीख को गुरु पूर्णिमा है और 22 तारीख को सावन का पहला सोमवार है और 19 अगस्त को सावन का आखिरी सोमवार है। टोटल मिला जुलाकर हमें 5 सोमवार मिल रहे हैं। हम रक्षाबंधन वाले दिन भाई को राखी बांधते हैं, प्रेम का ये बंधन है और इसमें भद्रा का साया होता है। भद्रा के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये जो भद्रा है इसके शुभ मुहूर्त देखकर ही हमें राखी बांधनी होती है। भद्रा एक ऐसा मुहूर्त है जब भाई को राखी नहीं बांधते। इसके लिए एक पौराणिक कथा है कि रावण ने अपनी बहन से भद्रा में ही रक्षाबंधन पर राखी बंधवाई थी और एक वर्ष में उसका पूरा कुल संपूर्ण हो गया था, खत्म हो गया था। इस बार दोपहर को 1:30 बजे तक भद्रा है। अगर भाई को राखी बांधनी है तो 1:30 बजे के बाद बांधनी है। सबसे पहला मुहूर्त है एक बज के चालीस मिनट से रात को नौ बज के आठ मिनट तक। टोटल हमें सात बजकर चालीस, मतलब टोटल सात घंटे चालीस मिनट का हमें भाई को राखी बांधने का जो है वो मुहूर्त मिलेगा। पहला मुहूर्त 1:48 से लेकर चार बज के बीस मिनट तक है, जिसे मैं सबसे बेहतर मुहूर्त मानती हूँ क्योंकि 9 बजे तक भले ही आप भाई को राखी बांध सकते हैं, लेकिन सूर्य अस्त के बाद भाई को राखी नहीं बांधनी चाहिए। प्रदोष टाइम में अगर आप अपने भाई को राखी बांधना चाहते हो तो 6:56 से लेकर और नौ बज के आठ मिनट तक, बहुत ही मजबूरी हो, कोई तरीका ना हो, भाई दिल्ली से बाहर हो या आपको भाई तक पहुंचने में समय लगे तो आप इस समय पर राखी बांध सकते हैं। सूर्यास्त के बाद वैसे भाई को राखी नहीं बांधना चाहिए। भद्रा ही समाप्त हो रही है इस बार 19 तारीख को दोपहर 1:30 बजे, तो कुछ भी हो जाए दोपहर 1:30 बजे तक तो आप अपने भाई को राखी नहीं बांध सकते। राखी अगर आपको अपने भाई को बांधनी है तो एक बज के चालीस मिनट पर बांधनी है। भद्रा में राखी नहीं बांधते। रावण ने, मैंने जैसे आपको बताया कि अपनी बहन से भद्रा में राखी बनवाई थी, और भद्रा है कौन अगर आपके मन में आए तो मैं बता दूं ये शनि देव की बहन है। बस इस छोटी सी वीडियो में आपको यही जानकारी देनी थी। इंसान ने भगवान से बहुत अच्छी बात पूछी, प्लीज एक मिनट तक ये बात जरूर सुन लीजिएगा, भले मेरी पूरी वीडियो मत देखिएगा। इंसान ने भगवान से पूछा मेरे प्रेम और तुम्हारे प्रेम में अंतर क्या है। ओए होए, भगवान ने इतना खूबसूरत जवाब दिया। भगवान ने कहा पंछी हवा में उड़े तो मेरा प्रेम, और वही पंछी पिंजरे में बंद रहे तो तेरा प्रेम। बस हम यही तो चाहते हैं, हमारे रिश्ते हो, हमारा कोई अपना हो जिसे हम प्यार करते हो, हमारी औलाद हो, बस हम उसे अपने से दूर नहीं करना चाहते, हम बंधन में बांधना चाहते हैं और भगवान आज़ाद करना चाहते हैं। यही फर्क है हमारे और प्रभु के प्रेम में। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त DR.Y RAKHI।
आपका स्वागत अभिनंदन करती हूँ आपके, मेरे और माता रानी के इस खूबसूरत से प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। कैसा है मेरा इस संसार? दीन दुगनी रात चौगनी आप तरक्की करें, लाइफ में खूब खुश रहें, माता रानी की असीम कृपा पर बनी रहे और जीवन में कभी किसी चीज़ की कोई कमी आप में आप ऊपर ना आए, आप दीन दुगनी रात चौगनी तरक्की करें। सात अगस्त बुधवार का दिन हरियाली तीज और स्वर्ण गौरी व्रत है। मतलब हरियाली तीज मतलब आपकी और मेरी तीज। चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। बिलीव इन कर्मा। तीज, सदा सुहागन रहने की तीज। तीज का ये त्योहार हरियाली लेकर आएगा आपके और मेरे जीवन में। मालूम है ना, मेहंदी लगानी है, हरी चूड़ियां पहननी है, हरी बिंदी, साड़ी, लहंगा, नाचना गाना, झूला झूलना और माँ गौरा को सोलह सिंगार अर्पण करना। साल में मुख्यतः तीन बार तीज आती है जिसे महिलाएं खूब खुश होकर मनाती हैं। हरियाली तीज शुक्ल पक्ष के सावन की तीसरी तिथि को हम हरियाली तीज के नाम से जानते हैं और ये नॉर्थ इंडिया में यानी कि उत्तर भारत में बहुत ही प्रचलित है। मैं खुद इस तीज को करती हूँ, तैयार होती हूँ, सोलह श्रृंगार करती हूँ, सहेलियों के साथ झूला झूलती हूँ, घेवर खाती हूँ, व्रत रखती हूँ, मस्ती करती हूँ, मेहंदी लगाती हूँ और मायके से खूब सारा तीज का सामान भी आता है। पार्वती माँ और भोले की पूजा की जाती है इस दिन। कहते हैं माँ पार्वती और शंकर का पुण्य विवाह इस दिन हुआ था, इसे तीज कहते हैं। उनके मिलन का दिन है ये। कहते हैं सदा सुहागन होने का वरदान शिव ने खुद पार्वती की सखियों को दिया था। जब पार्वती और शिव की मुलाकात में उनके दोबारा इस विवाह में उनके इस मिलन के दिन पर उनकी सखियां बहुत रो रही थी कि वो वापस जो है शिवलोक जाएंगी, उनसे वो दूर हो जाएंगी, खुशियां मना रही थी। पार्वती की तपस्या पूर्ण होने पर वो झूला झूल रही थी, पार्वती को सोलह श्रृंगार करा रही थी। तो आज केवल खुद सोलह श्रृंगार नहीं करना है, अपनी सहेलियों को भी सोलह श्रृंगार कराना है। आज का दिन सहेलियों के साथ बिताने का है, आज का दिन आपको मौज और मस्ती करने का है। अगस्त और जुलाई के महीने में अक्सर तीज आती है और इस बार जब ये तीज पड़ रही है तो इस दिन बुधवार है। हरियाली मतलब बुधवार और बुधवार मतलब हरियाली तीज। तो इस तीज का बुधवार वाले दिन पड़ना अपने साथ में बहुत सारे सहयोगों को लेकर आ रहा है। सुबह शाम दोनों टाइम आप भगवान की पूजा जरूर करें, श्रृंगार जरूर पहने, माताएं बहनें सजें, माताएं बहनें एक दूसरे को श्रृंगार दें। इस दिन पति अपनी पत्नियों को चांदी या सोने की चीज भेंट स्वरूप जरूर दे। इस दिन अपने पति से अपनी मांग जरूर भिरवाएं। इस दिन पार्वती और शिव का मिलन हुआ था, इसी कारण पार्वती और शिव की सखियों ने खूब झूला झूला, श्रृंगार किया, मिठाइयाँ खाईं। इस दिन सुहागन महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं, पार्वती माँ को श्रृंगार अर्पण करती हैं और इस दिन कुंवारी लड़कियां भी सोलह श्रृंगार कर कर जो है पूजा पाठ करती हैं। पार्वती माँ को इस दिन दुल्हन जरूर बनाना चाहिए। इस दिन मंदिर को फूलों से जरूर सजाना चाहिए। इस दिन भगवान शिव और पार्वती का अभिषेक जरूर करना चाहिए। इस दिन शिव मंदिर को सजाना चाहिए गुब्बारों से और मंडप से। ये व्रत निर्जल व्रत किया जाता है, लेकिन कुछ लोगों के यहाँ ये व्रत तब तक ही किया जाता है जब तक हम पूजा नहीं कर रहे, और पूजा करने के बाद ये व्रत खोल दिया जाता है। तो कुछ लोगों के यहाँ व्रत ही नहीं होता। हर प्रांत में अलग-अलग तरीके से इस व्रत और पूजा को किया जाता है। जिसके जहाँ जैसा भी किया जाए वो वैसे ही इस व्रत को करें तो उत्तम होगा। बहुत लोग इस पूजा पाठ को करते हैं और उसके पूजा पाठ करने के बाद तुरंत व्रत खोल देते हैं। कई लोग सुबह से लेके शाम चार बजे तक इस व्रत को रखते हैं। चार बजे कथा सुनकर, सहेलियों के साथ झूला झूलकर, घेवर खाकर इस व्रत को ओपन कर देते हैं, खोल देते हैं। श्रृंगार जरूर करें, पति देव के पैर जरूर छुएं, व्रत ना रखें ना रखें, झूला जरूर झूलें। इस दिन झूला झूलने से आपकी किस्मत चमकती है। सहेलियों को कॉम्प्लीमेंट दें, कीकली खेलें उनके साथ, उनके साथ समय बिताएं। शिव और पार्वती को इत्र अर्पण जरूर करें। तो ये खूबसूरत त्योहार आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। सात अगस्त बुधवार का दिन हरियाली तीज, ओए होए खुशियों से ये त्योहार मनाएं। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय माता दी।